नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। बिहार की नीतीश सरकार के लिए आज का दिन बेहद अहम है, क्योंकि आज Patna High Court में जातीय जनगणना से जुड़े हुए मामले की बड़ी सुनवाई होने वाली है और इस मामले में अगर Patna High Court ने एक बार फिर से नीतीश सरकार को झटका दिया तो यह नीतीश कुमार के सपनों की जो योजना है, यानी कि जातीय सर्वेक्षण और जनगणना कराने वाली बात, तो इसे लेकर के नीतीश सरकार को बड़ा झटका लगेगा। दरअसल बिहार की नीतीश सरकार राज्य में तमाम जातियों के आकलन के लिए जातीय सर्वेक्षण कराने को लेकर के पहले से ही पूरी प्रक्रिया को आगे बढ़ा चुकी है, लेकिन बड़े स्तर पर इसका विरोध भी हो रहा है। और जो याचिकाकर्ता हैं, याचिकाकर्ताओं की ओर से कहा गया है कि नीतीश सरकार के पास न तो ऐसा अधिकार है कि वह राज्य में जातिगत जनगणना कराए, और जो जिस जनगणना की बात की जा रही है जिसे सर्वेक्षण का नाम दिया गया है, यानी कि ये जातीय सर्वे है, तो इस जातीय सर्वे में जिन तथ्यों को लेकर के जिस दिशा में आगे बढ़ने की प्रक्रिया अपनाई गई है, यह पूरी तरीके से गैर संवैधानिक है। नीतीश सरकार अपने अधिकारों से आगे जाकर के काम कर रही है और इसी को लेकर के याचिकाकर्ता ने Patna High Court में अपनी याचिका दायर की है और पहले ही हाई कोर्ट ने इस जातीय जनगणना पर सर्वे में जो भी है इसे लेकर के रोक लगाने की प्रक्रिया की अपना आदेश पहले भी दिया था और अब एक बार फिर से Patna High Court इसमें आज एक बड़ी सुनवाई करेगा। दरअसल ये जो सुनवाई की प्रक्रिया है यह एक दिन पहले भी हुई थी और उस दिन भी जो सुनवाई हुई, सुनवाई के दौरान Patna High Court ने इस सुनवाई को एक दिन के लिए और टाल दिया। तो अब एक बार फिर से इसी पर आज सुबह सुनवाई होनी है। Patna High Court इसमें आज एक बड़ा निर्णय यह दे सकता है कि क्या जो नीतीश सरकार ने राज्य में जातीय सर्वे जिसे कहा जा रहा है, यह जातीय सर्वे कराने का निर्णय लिया है, यह संवैधानिक है क्या? इसमें जिन नियमों का हवाला देकर के आगे बढ़ने की बातें की गई हैं, ये तमाम चीज़ें संवैधानिक हैं या नहीं हैं, और इससे क्या सामाजिक प्रभाव पड़ेगा। साथ ही साथ यह ये भी मायने रखता है कि किसी भी राज्य सरकार के लिए जातीय सर्वेक्षण कराना या फिर जातीय गणना करवाना कहाँ से जायज़ है। और देश के अन्य राज्यों में, जैसे कर्नाटक में इसके पहले इसी प्रकार के सर्वे हुए थे, तो उस रिपोर्ट का भी आज तक न तो वहाँ सार्वजनिक किया गया, न ही कुछ हुआ। तो ऐसे तमाम जो तथ्य हैं, इसका असर बिहार में हो रही जातीय सर्वे पर क्या असर पड़ेगा, इन तमाम पहलुओं को ध्यान में रखते हुए आज Patna High Court में याचिकाकर्ता की ओर से और बिहार सरकार की ओर से।